हेलो भाई लोग, कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी की पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। और BHEL के एग्जाम रिगार्डिंग आपको काफ़ी ज़्यादा डाउट थे, आपने काफ़ी कमेंट कर रखे थे, इसलिए मैं आज आपको BHEL exam के रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन मेरे पास है, आपका एग्जाम कब कंडक्ट कराया जाएगा, आपका admit card कब तक आ जाएगा और रिजल्ट कब तक अनाउंस करा दिए जाएंगे, इन सभी जानकारियों को आज मैं आप लोगों के सामने शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने आपको BHEL की एक्सपेक्टेड जो एग्जाम डेट थी वो जनवरी बताई थी, जो मिड ऑफ जनवरी में कंडक्ट कराया जाना था। पर उसके बाद मुझे BHEL के वेबसाइट पर कोई भी information उससे जुड़ी हुई नहीं मिली, इसीलिए मैंने आज आप लोगों के लिए RTI कैसे दायर करना है उसका पूरा का पूरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके आप लोगों को दिखाता हूँ। मैंने RTI दायर की थी, मुझे जो पहले रिस्पॉन्स मिला था वो सेटिस्फाइंग था, पर मैं चाहता हूँ कि आप में से दो चार लोग अपने इंडिविजुअल तरीके से RTI दायर करो, ताकि वो जल्दी से जल्दी इस information को हम लोगों तक सेंड करने का ट्राई करें। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको BHEL के ऑफिशियल साइट में जाना है। RTI वाले सेक्शन में आने के बाद जैसे ही आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे एक अदर का सेक्शन मिलेगा। अदर के सेक्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो राइट टू information में यहाँ पे आपको proceed for seeking information of BHEL, application of seeking information में आपको क्लिक करना है। क्यों? क्योंकि इसमें आपको एक एप्लीकेशन मिलेगा जो आपको फिल करके BHEL में सेंड करना रहेगा, जो राइट टू information के थ्रू आप जो भी जानकारी मांगोगे, जैसे आपको पता करना है कि आपका एग्ज़ाम कब कंडक्ट कराया जाना है, तो BHEL के सर्वर में फिट होगा, वो आपको डायरेक्ट वो जानकारी प्रोवाइड कर देंगे। अगर आपको जानना है कि BHEL का रिज़ल्ट कब तक आएगा या इसकी एग्ज़ाम कंडक्शन के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इंटरव्यू कैसे होगा, तो देखिए ये जैसे एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे ओपन हो गया है, तो इसमें सिंपल सा लिखा हुआ है कि सूचना अधिकार के अंतर्गत ये आवेदन है। इसमें आप अपना नाम, आप किस विषय के लिए आवेदन दे रहे हो वो लिखना है, और उसके बाद आपको डेट डालनी है। आप अभी, मैं तो कहता हूँ दो चार दिन में आप इसको RTI दायर करो दो। उसके बाद आपको एक सिग्नेचर करना है और अपना इंडिविजुअल बातें बता देनी है। जैसे ही आप इसको वहाँ पे सेंड कर दोगे, ऑफलाइन मोड में कर देना, चाहे तो आप कंप्यूटर वाले के पास जाओगे तो वो ऑनलाइन भी इसको सेंड कर देगा। उनके पास पहुंचने के बाद अगर उनको लगता है कि ये information देना अथेंटिक है, हालांकि ये आपने जो जानकारी मांगी है वो अथेंटिक ही है, तो वो आपको विद इन टू और थ्री डेज़ में रिप्लाई कर देंगे। तो आपके जो डाउट हैं कि एग्ज़ाम कब तक कंडक्ट कराया जाना हैगा वो आपका क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आप फालतू में यहाँ वहाँ भटक रहे हो, कभी इस वीडियो को देख रहे हो, कभी उस वीडियो को देख रहे हो, तो इसको देखने से अच्छा है कि आप एक बार RTI दायर करके खुद से कर लो, क्योंकि आप दूसरों के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रहे हो तो खुद से करके देख लो। Thank you so much, bye bye.